Test cricket का जो एक नशा होता है, एक मजा होता है, शायद इससे बेहतर हो ही नहीं सकता। ना टी ट्वेंटी आपको ऑफर कर सकता है, ना ओडीआई क्रिकेट आपको ऑफर कर सकता है। जब India has redefined test cricket for years to come, fastest 50, fastest 100, fastest 150, fastest 200, fastest 250, 70 सालों में पहली दफा फर्स्ट इनिंग्स में जो टीम बैटिंग कर रही थी उन्होंने अंडर 35 ओवर्स डिक्लेयर किया। इसके कल तक लग रहा था कि अब कोई रिजल्ट पॉसिबल नहीं है, इधर कुछ नहीं हो सकता। वहां इंडिया की ब्रिलियंट क्रिकेट ने, इंडिया के सेल्फ कॉन्फिडेंस ने, इंडिया के सेल्फ बिलीव ने, और वो जो डब्ल्यूटीसी फाइनल में पहुंचने की भूख है, जो टीम ऑलरेडी दो दफा पहुंच चुकी है, आज उस टीम ने टेस्ट क्रिकेट को रीडिफाइन कर दिया, टेस्ट क्रिकेट की बैटिंग को रीडिफाइन कर दिया। आज से कोई भी बैटिंग तेज करेगा तो इंडिया का यार्ड स्टिक इस्तेमाल होगा, ना कि बैज बॉल का। Bazball is now the part of the history, now India ball is now the current part of an history, जहां अब जितनी भी आने वाली क्रिकेट है उसमें यार्ड स्टिक यही इस्तेमाल होगा। किस 18 विकेटें, 433 रन्स, सारे रिकॉर्ड्स टूट गए बैटिंग के। 145 साल की हिस्ट्री आज बदल गई। इंडिया ने महज 35 ओवर के अंदर 145 साल की जो टेस्ट क्रिकेट की हिस्ट्री है उसको पलट के रख दिया, रीराइट कर दिया। लेकिन इंडियन क्रिकेट ने आज इन बल्लेबाजों ने एक सेल्फलेस क्रिकेट, एक सेल्फलेस ब्रांड ऑफ क्रिकेट खेल के कि अगर कोई 50 की तरफ बढ़ रहा है विराट कोहली, तो उसने ये नहीं सोचा मैं अपनी 50 कर लूं। यशस्वी 72 पे खड़ा हुआ तो उसने ये नहीं सोचा मैं सेंचुरी कर लूं। KL rahul 50 टाप चुका है तो उसने नहीं सोचा मैं थोड़ा सा सेल्फिश होकर यहाँ सेंचुरी बना लूं। एक ड्रेसिंग रूम में मैसेज था उस लीडर की तरफ से, जिस लीडर का नाम Rohit sharma है, जो सिर्फ अपनी बैटिंग से लीड नहीं करता, अपनी फील्डिंग से आज उसने एक स्टैंडर्ड सेट कर दिया, डाउन एंड आउट मैसेज दिया कि जब हम बाहर निकलेंगे we will go all guns blazing and we will redefine how test cricket is being played across the world. Thrilling test cricket इसका नाम है। तो बाद जब क्रिकेट स्टार्ट हुई ढाई दिन के गैप के बाद, किसने सोचा था कि जब आज 5:30 बजे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कानपुर में ये दिन खत्म हो रहा होगा, इंडिया BANGLADESH से सिर्फ महज 8 विकेटें दूर होगा और अभी भी BANGLADESH के ऊपर 26 रन की लीड है। अब BANGLADESH यहां बचे या अटैक करे, इवेंचुअली जिस तरह बांग्लादेशी बैटर्स की बॉडी लैंग्वेज दिखी वो यही है कि एक अच्छा बॉल आएगा या अपना विकेट देके चले जाएंगे। शायद इस विकेट में डीमन नहीं है, ये विकेट 18 विकेटें, ये जो पिच है ये 18 विकेटें एक दिन में गिरने वाला विकेट नहीं है। लेकिन जिस तरीके से इंडिया ने 126 रन पे आज 7 विकेटें ली और उसके बाद 35 ओवर के अंदर अंदर 285 का स्कोर लगा दिया, ये एक ट्रू रिफ्लेक्शन है इंडिया की उस हंगर की कि एक दफा फिर हमने डब्ल्यूटीसी फाइनल में पहुंचना है।
जब बैटिंग शुरू की तो शायद 100 में से कोई एक बंदा ऐसा हो जो ये सोच रहा हो कि इस मैच को रिजल्ट ओरिएंटेड बनाया जा सकता है, और वो एक बंदा Rohit sharma था जिसने अपनी टीम को ये सोच दी कि हम इस मैच में कुछ कर सकते हैं। और फिर जैसे बैटिंग की टीम इंडिया ने, आप 20 टी ट्वेंटी मैचेस देख लिए जो दुनिया भर में मुख्तलिफ जगहों पे हो रहे हैं, आप उनके, आप देखें कि 20 ओवर के अंदर कितने रन बनते होंगे, 160 ऑन एवरेज रन बनते होंगे।
पार्टी विकेटें दुनिया भर में वाइट बॉल के अंदर हो रही हैं, इतनी तेज क्रिकेट वहां पे भी नहीं हो रही जितनी तेज कानपुर में इंडिया Bangladesh के खिलाफ खेल रहा है। और कम से कम हम लोग ये पाकिस्तानी ये नहीं कह सकते कि माठी टीम है, क्योंकि इसी टीम के हाथों हम दो टेस्ट मैचेस हारे हैं। और जो कमाल किया है इंडियन बैटर्स ने, दाद बनती है, तारीफ बनती है, मतलब थोड़ा दिल बड़ा रख के तारीफ करनी बनती है कि ये कमाल हुआ है। ये वो क्रिकेट खेल रहे हैं जो इमेजिनेशन में खेली जाती है। तीन इशारिया पांच ओवर में पहली विकेट गिरी थी। स्कोर पता क्या था इंडिया का? 55। चार ओवर में 55 रन, 15 ओवर में 127, 20 ओवर में 160 64। मतलब दंग रह जाता है यार, टेस्ट क्रिकेट है ये। मैक्सिमम दो ही ऑप्शन हो सकती हैं, एक ड्रॉ और एक इंडिया की जीत, Bangladesh की जीत नहीं है। और ये सोच की वजह से चेंज हुआ। ये अब आपको बाकी चीजें भी बताने वाला हूं। 17 ओवर में एक सौ, एक सौ इक्यालीस रन बने हैं और 20 ओवर में एक सौ उनसठ साठ में आपको पहले बता चुका हूं, और 30 ओवर में 246। ये England Australia one day match में नहीं हुआ, जहां पार्टी विकेटें, छोटी छोटा ग्राउंड, उसमें भी ये नहीं हुआ था। और ये टेस्ट क्रिकेट के अंदर हो रहा है। ये मानना पड़ेगा इस वक्त दुनिया में सबसे तगड़ी क्रिकेट, चाहे वो टी ट्वेंटी हो, चाहे वो वनडे हो, चाहे वो टेस्ट हो, वो इंडिया खेल रहा है। और अब ये मत
नमस्कार दोस्तों, Bhartiya Power में आपका स्वागत है। दोस्तों, आखिरकार ढाई दिनों का खेल बर्बाद होने के बाद India versus Bangladesh test series जो कानपुर में हो रहा है, उसका आज चौथे दिन खेल हुआ और जो खेल हुआ वो ढाई दिन का जो खेल बर्बाद हुआ था उसको सब कुछ वसूल कर लिया। आपको पता है कि इंडियन टीम ने पहले टॉस जीता था और इसके बाद बॉलिंग करने का फैसला लिया था। इसके बाद बांग्लादेशी टीम 233 रनों पे ऑल आउट हो गई। Jasprit Bumrah जो है हमेशा की तरह जबरदस्त बॉलिंग किए तहत और 3 विकेट लिए। इसके बाद इंडियन टीम बैटिंग करने आई और सबको ये लग रहा था कि नॉर्मली बैटिंग करेंगे और ट्राई करेंगे कि नॉर्मल खेले, लेकिन जिस तरीके से इंडियन टीम की माइंडसेट है ये दिखाता है कि चैंपियंस टीम कैसे खेलती है। बैटिंग करने आई इंडियन टीम और धुआंधार खेलना शुरू किया। yashshwi jaiswal, Rohit sharma ऐसे खेल रहे थे कि तीन ही ओवर में लगभग 50 रन के आसपास उन्होंने ठोक दिया था। और yashshwi jaiswal ने 51 बॉल पे 72 रन बनाए, विराट कोहली ने 35 बॉल पे 47 रन बनाए, KL rahul ने 43 बॉल पे 68 रन बनाए। तो जिस तरीके से और जिस स्ट्राइक रेट से बॉलिंग बैटिंग हो रही थी वो देखने लायक था। ऐसा लग रहा था टेस्ट मैच नहीं टी ट्वेंटी चल रही है, ताबड़तोड़ बैटिंग। और फिर 9 विकेट गिरा भारत का 285 पे और इंडियन टीम ने डिक्लेयर कर दिया। इसके बाद बांग्लादेशी टीम फिर से बैटिंग करने आई और अश्विन ने अपना जादू फिर से बिखेरा और 26 रनों पे 2 विकेट गिर गया Bangladesh टीम का। हालत ये है Bangladesh टीम की कि अगर कल वो बैटिंग करते हैं तो ट्राई करेंगे कि जितना ज़्यादा बैटिंग कर सके, क्योंकि या तो ये टेस्ट इंडिया जीतेगी या ये ड्रॉ होगा, और ये डिपेंड करता है बांग्लादेशी बैटिंग पे और हमारे बॉलिंग पे। जितनी जल्दी इंडियन टीम उनको ऑल आउट करेगा उतना ही ज़्यादा चांसेस है कि हम जल्दी जीतें। दोस्तों आप वीडियो देखिए, एंजॉय करिए, धन्यवाद।
जिस तरह बारिश के कतरे गिरे हैं उसी तरह रिकॉर्ड्स पर रिकॉर्ड्स भी बने हैं। और India, they are all over Bangladesh in search of famous victory, in search of famous victory. Long live test cricket.
Test cricket में अब देख रहे हैं दो टीमें खेल रही हैं, लेकिन दोनों की अप्रोच में आपने फर्क देखा है, जमीन और आसमान का फर्क है। एक टीम किसी ना किसी तरीके से वक्त के साथ साथ Bangladesh के साथ भी लड़ रही है और जीत हासिल करने की कोशिश कर रही है, और दूसरी टीम की भी आपने अप्रोच देख ली है। ओपनर 40 गेंदें खेल के वो कैच छूट गया वहां से, बिल्कुल सीधा कैच था स्लिप में, वरना शादमान की भी छुट्टी हो जानी थी, तीन विकेटें गिरी होती। तो दो विकेटें इंडिया ने हासिल कर ली हैं, 26 पे दो और 26 रन अभी भी ऊपर हैं। तो आपने अप्रोच में फर्क देखा इंडिया और Bangladesh की। एक टीम चढ़ी हुई है ऑल ओवर दम, पहले बैटिंग में एक ही सेशन में दो सौ पचासी रन और अब बॉलिंग में भी they are all over Bangladesh. और Bangladesh कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से अब वो खेल रहे हैं टेस्ट की तरह। आज जब सुबह आए थे तब कुछ मिजाज कुछ डिफरेंट था, लिटन दास जिस तरह निकल निकल के मार रहा था, शकीबुल हसन भी जिस तरह उसने शुरू किया था, तब मिजाज डिफरेंट था, अब मिजाज डिफरेंट है। तब तेज रन करने के चक्कर में थे, अभी मैच बचाने के चक्कर में खेल रहे हैं। अभी इंडिया ने जो बताया है कि टेस्ट क्रिकेट में भी टी ट्वेंटी का स्वाद आ सकता है, तो जो उनको स्वाद दिया टी ट्वेंटी का, अब Bangladesh वाले टेस्ट में वापस आ गए हैं कि जी हम इस तरीके से, और जो सूरत हाल है ये मैच लग नहीं रहा कि बचेगा और बचना भी नहीं चाहिए। जमीन और आसमान का फर्क है दोनों टीमों की अप्रोच में। एक टीम जीत के लिए खेल रही है, एक टीम किसी ना किसी तरीके से कि हम जितना टाइम जाया हो गया उसकी रिकवरी उन्होंने शानदार बैटिंग करके कहीं ना कहीं थोड़ी भरपाई करने की कोशिश की है, और एक टीम अब खेल रही है ड्रॉ के लिए कि आप गिरते पड़ते मरते किसी ना किसी तरीके से हम ड्रॉ की तरफ चले जाएं। तो फॉर्चून फेवर्स द ब्रेव, जो बड़े दिल से खेलता है उसको रिजल्ट भी बड़ा मिलता है। India they are playing for the victory. और ये जो फेमस विन है, कहां हम कह रहे थे कानपुर में यार बारिश नहीं रुकी, ये वो पूरा मैच गड़बड़ हो गया, ऐसा हो गया वैसा हो गया, उसी पिच पे उसी मैदान में जितना भी वक्त था उसको यूटिलाइज करते हुए India they are playing for the victory कि हमने जबड़े में हाथ डाल के जीत निकाल लेनी है यहां से। पहले जीता हुआ था, मैच भी उन्हीं के नाम पे है। एक टीम अब मैच बचाने के लिए गिरते पड़ते मरते मैच बचाने के लिए खेल रही है, और दूसरी टीम वो लगी हुई है मुक्के पे मुक्का, मुक्के पे मुक्का, मार मार के बुरा हाल, और वो कोई छोड़ने वाले के मूड में है नहीं इंडिया। और बहुत अभी कल वाला जो दिन है और भी मजेदार आने वाला दिन है। Hats off to the guys the way they are playing cricket.